Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपका अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आप चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए कि आपको एग्जाम से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सबसे पहले मिल सके। तो एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम जो आपको आ रही है उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा बच्चे मैसेज और कमेंट में बता रहे हैं, ठीक है। तो उसके बारे में बता देता हूँ क्या चीज़ है वो कमेंट, जो क्वेरी आपकी है, बहुत ही मेजर प्रॉब्लम है आपकी, एक तरह से कह सकते हैं कि जो आपके एडमिट कार्ड मिले हैं उसमें क्या लिखा हुआ है, जो मेजर एक प्रॉब्लम आपको आ रही है फेस करने में, उसको मैं आज डाउट क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। इसमें देखिए क्या लिखा हुआ, मीडियम, यानी कि आपको एग्ज़ाम जो आपने फॉर्म भरा था उसमें आपने पेपर जब लॉक किया था वहाँ पे आपने इंग्लिश को सेलेक्ट कर दिया था, ठीक है। आप किसी ने इंग्लिश सेलेक्ट किया होगा तो वो इंग्लिश यहाँ प्रिंट होके आएगा एडमिट कार्ड में, हिंदी सेलेक्ट किया होगा तो हिंदी प्रिंट होके आएगा, ठीक है। तो जो भी आपने प्रिंट किया होगा वो यहाँ पे प्रिंट होके आएगा। अब हमारे पास जो कमेंट है वो <clears throat> किस प्रकार से मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ये है एक हमारे पास कमेंट आया है, वी बी आर म्यूजिक करके है, विजय बिंदास राजा करके कोई है स्टूडेंट, इन्होंने लिखा हेलो सर, O LEVEL में गलती से LANGUAGE ENGLISH हो गई है, ए, सर क्या तो हम इसको हिंदी में लिख सकते हैं या इंग्लिश में है तो लिखने ए, लिखना पड़ेगा सर, प्लीज़ बता सकते हैं इसके बारे में कुछ। तो ये ये मैं ऑलरेडी कितने साल से बता रहा हूँ, पाँच साल से चैनल चल रहा है और ऑलरेडी मैं आपको हर हर बार ही बताता हूँ। कोई बात नहीं, क्योंकि नए बच्चे आते हैं उनको नहीं पता होता है और डाउट्स होती ही हैं जो भी डायरेक्ट स्टूडेंट होते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो मैं बता दे रहा हूँ सिंपल सी भाषा में कि यहाँ पे जो भी लिख के आपने आया है, जो भी आपने कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं, इसको आप बिल्कुल इग्नोर कर दें, ठीक है। लेकिन मैं यही बोलता हूँ इग्नोर ना करें, जब आप फॉर्म भरा करें उससे पहले ही आप डिसाइड कर लिया करें कि आपको किस लैंग्वेज में देना है, क्योंकि अगर आपके पास नोट्स होंगे या बुक्स होंगी तो उसमें आप एक ही लैंग्वेज में तैयारी करेंगे, ठीक है। तो उसी समय आप डिसाइड कर लिया करें तीन महीना पहले जो आपने नोट्स या गेस पेपर परचेस किए। इसीलिए जब भी आप देखते हैं, हम जब आपसे नोट्स के लिए बात करते हैं बच्चों से, तो हम पूछ लेते हैं आपसे कि आपको कौन सी लैंग्वेज में चाहिए और कौन सी लैंग्वेज बेस्ट रहेगी आपके लिए। आपके अनुसार हम बताते हैं कि आप किस में प्रीफर हैं, आप किसमें लिख पाएंगे अच्छे से, वो आप लैंग्वेज दें और बाकी लैंग्वेज का कोई मैटर नहीं है, ठीक है। हाँ, अब जब इसमें आपने गलती करी दी कि आपको अब लैंग्वेज चेंज करनी है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको आप इग्नोर करें। एग्जाम में जब आप जाएंगे वहाँ पे आपको कॉपी मिलती है इस प्रकार की, जब एक घंटे का पेपर होगा ओ एम आर वाला, उसमें तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, उसमें तो आपको टिक करने है, उसमें हिंदी इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है। हाँ, पेपर जो मिलेगा ओ एम आर वाला वो हिंदी इंग्लिश दोनों मिलेगा, आपको टिक करने है। अब लिखने वाली जो कॉपी मिलेगी उसमें कॉलम होता है यहाँ पे, LANGUAGE SELECTION का, ठीक है, वहाँ लिखा होता है हिंदी या इंग्लिश। तो उसमें फिर आप क्या करें, इसमें जो भी मान लीजिए इंग्लिश प्रिंट हो गया, अगर आपको हिंदी में लिख देना था तो यहाँ पे आप हिंदी लिख दें और गोले पे फिलअप कर दें। इस प्रकार से आप जाके पेपर में हिंदी में लिख सकते हैं। अब इसमें भी मान लीजिए आपने हिंदी सेलेक्ट की है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, और आप चाहते हैं कि हेडिंग वगैरह या फुल फॉर्म वगैरह या कुछ है प्रोग्राम वगैरह उनको हम इंग्लिश में लिखें, तो आप बिल्कुल उसको लिख सकते हैं। इस प्रकार से कॉपी रहेगी आपकी। यहाँ पे हेडिंग वगैरह जैसे डब्ल्यू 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 क्या है तो डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म लिख दें वर्ल्ड वाइड वेब, इसको तो आप इंग्लिश में लिखेंगे, कोई हिंदी में बिल्कुल ना लिखें, ठीक है। तो मिक्स करके थोड़ा थोड़ा आप पैराग्राफ में हेडिंग वगैरह वन टू थ्री कॉलम करके या इस प्रकार से डिफ्रेंशिएशन करना है किसी चीज़ का तो आप लिख सकते हैं। इंग्लिश को आप बिल्कुल यूज़ करें, इस प्रकार से यूज़ करें। हाँ, ऐसा ना करें कि आप पूरी पूरी चार से चार लाइन पाँच लाइन इंग्लिश लिख रहे हैं, फिर चार लाइन पाँच लाइन हिंदी लिख रहे हैं, ये चीज़ गलत हो जाएगी, ऐसा ना करें। हेडिंग और कॉलम वगैरह जो है वो आप लिख सकते हैं, पॉइंट जो है वो आप लिख सकते हैं इंग्लिश में, और जो इंग्लिश के वर्ड हैं वो भी आप लिख सकते हैं इंग्लिश में, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, नंबर आपको मिलेंगे, कॉपी चेक होगी। तो इसको आप इग्नोर कर दें, इससे आप कोई मतलब नहीं है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे <clears throat> देख लेते हैं हम, जो पेपर मिलता है उसमें भी आपको ऑप्शन मिलता है हिंदी इंग्लिश का। अभी मैं दिखा देता हूँ कोई भी पेपर 2020 का, और पेपर जरूर डाउनलोड कर लें। जो आर फोर वाले हैं वो तो बिल्कुल ये पेपर पे प्रैक्टिस करें, उनका पेपर तो इन्हीं में से आपका फंस जाएगा, ठीक है। जो ओल्ड वाले हैं आर फोर वाले student, O level A level, वो यहाँ से सारे पेपर डाउनलोड कर लें। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ एक पेपर कोई भी। तो देखिए यहाँ पे जो पेपर आपको मिलेगा इस प्रकार से, वहाँ पे तो अपना रोल नंबर यहाँ पे फिलअप कर दें, अपना नाम डाल दें, आंसर बुकलेट नंबर आपको कॉपी मिलेगी वो डाल दें, ओ एम आर सीट मिलेगी वो यहाँ डाल दें। ये बेसिकली आपको वापस मिल जाएगा, लेकिन आपको फिलअप करना होता है। यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर दें। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है आपको, हाँ ये देखिए सेकंड नंबर कॉलम है, फर्स्ट नंबर है कृपया पुस्तक की ओ एम आर सीट में दिए गए संख्या को पढ़ें आराम से, इसको पहले पढ़ें। सेकंड नंबर जब आएंगे तो इसमें लिखा है question paper is in Hindi and English language, candidate can choose answer in any one of language either Hindi और इंग्लिश। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ साफ साफ भाषा में, तो आपको एक बार और फिर से मौका मिलता है आपके एडमिट कार्ड से, कोई भी इशू नहीं है। आपने यहाँ पे जो फिलअप कर दिया है कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> अब बार बार ना पूछेगा प्लीज़, और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। जो भी आपके फ्रेंड है, भाई मित्र हैं, एग्जाम दे रहे हैं, उनको नहीं पता है, फिर भी आप उनको शेयर जरूर कर दें कि उनको कम से कम डाउट जो हो वो क्लियर हो जाए कि हाँ हम, हमने अगर हिंदी लॉक कर दिया तो हम इंग्लिश में दे सकते हैं, अगर हमने इंग्लिश प्रिंट होके आ गया तो हम हिंदी में भी दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। कैसे लिखना वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ आपका मेंशन है। हाँ <clears throat> जो ए लेवल वाले होंगे, ये तो ओ का हो गया, ठीक है, ओ वाले में दोनों ऑप्शन मिलेंगे, और ए वाले हैं तो उनके में तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, उनको तो सिर्फ इंग्लिश में ही देना है। ए बी सी वाले जो बच्चे हैं उनको इंग्लिश में ही देना है, ठीक है, तो उनके हिंदी का कोई मतलब ही नहीं, उनका पेपर भी टोटल इंग्लिश में आएगा।
तो ये था सिंपल सा आपका तरीका, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है। चेंज कराने के लिए आपको ये जो एडमिट कार्ड में निकल के आया इसको आपको मेल बिल्कुल ना करें। हाँ, आपको सेंटर वगैरह चेंज कराना है उसके लिए आप मेल कर सकते हैं कि सर हमको इस सिटी में सेंटर चाहिए, मान लीजिए नोएडा, दिल्ली जहाँ भी आप रहते हैं। काफ़ी बच्चों का एन टी पी सी का भी एग्ज़ाम लगा हुआ है, तो एन टी पी सी का एग्ज़ाम के कारण डेट जो है मैच हो रही है, तो आप ऐसा कर लें, आप काफ़ी बच्चे जो है वो ट्रैवल कर चुके हैं दूसरी सिटी में एग्ज़ाम देने के लिए, तो आप उसी सिटी में अपना सेंटर भी करवा सकते हैं। आप मेल कर दें जाके नीलेट को, जो आपकी मेल आईडी है यहाँ पे दी होगी, एग्जामिनेशन वाले डिपार्टमेंट या फिर रजिस्ट्रेशन वाले डिपार्टमेंट पे मेल कर दें कि सर हमको इस सिटी में सेंटर चाहिए, तो आपने सिटी का नाम और अपना एडमिट कार्ड उनको मेल कर दें, तो हो सकता है वो आपको चेंज करके उस सिटी में अगर सीट खाली होगी कहीं पे तो मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप मेल कर दें रजिस्ट्रेशन वाले पे और एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वाले पे, दोनों पे कर दें, आपको जो भी होगा वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो ये तरीका है आपका। तो ये तो एक चीज़ हो गया आपका। और बाकी देखिए यहाँ पे सारी क्लासेस जो हैं कल से स्टार्ट हो गई हैं आपकी ऑब्जेक्टिव की लाइव शाम को सात बजे, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो यहाँ पे सारी अवेलेबल है, इसको आप ज़रूर देख लें। और प्लेलिस्ट में आपको दिखा दूँ, दो तीन प्लेलिस्ट बना दी गई हैं आपके लिए जो कि जनवरी एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। इसमें सारे गेस पेपर हैं। ये एम टू की क्लासेस है फ्री वाली, और ये एम वन की मॉक टेस्ट यहाँ पे स्टार्ट है, M one, M two, M three, M four new syllabus. Old वालों के नीचे आ जाएँ, आर फोर वालों की सारी क्लासेस यहाँ पे अवेलेबल है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको पढ़ के बिल्कुल तैयार कर सकते हैं, no need any notes. Okay, तो ये हो गया आपका इन्फॉर्मेशन। अब एक जॉब आई हमारे पास जो कि गवर्नमेंट है, जो कि सभी स्टूडेंट के लिए और काफ़ी अच्छी मात्रा में है, जो कि है इंटेलिजेंट ब्यूरो की। ठीक है, इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हुई है हमारे पास उन्नीस बारह से और लास्ट है इसकी नौ एक यानी कि नौ जनवरी दो हज़ार इक्कीस। इसमें फ़ीस रखी गई है जनरल ओबीसी की छः सौ, एस टी एस टी की पाँच सौ रुपये और ऑल फीमेल कैंडिडेट पाँच सौ रुपये सभी को पे करने पड़ेंगे। और मिनिमम एज है इसमें अट्ठारह से उन अट्ठारह सत्ताईस और बाकी जो एज की छूट मिलेगी वो आपकी ओबीसी में तीन या फिर पाँच साल जो भी होगी एस टी एस टी के अनुसार वो मिलेगी। वैकेंसी है I B A C I O grade second की है, जिसमें कि जनरल की nine eighty nine, E W S की एक सौ तेरह, ओ बी सी की चार सत्रह, एस सी की तीन सौ साठ, एस टी की एक सौ बारह, टोटल है दो हज़ार वैकेंसी, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। और क्वालिफिकेशन देख लें, मेरा बनाने का मकसद यही है, बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम से हो, यानी कि बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, कोई भी डिग्री हो, ठीक है, मास्टर डिग्री हो, कोई भी हो, और कोई भी स्ट्रीम से हो, साइंस पॉलिटिकल जो भी हो, यहाँ पे एनी बोला है ना, एनी स्ट्रीम से, और basic computer of knowledge, basic computer knowledge में आपका क्या आ जाता है, बीसीसी वाले भी भरे, ट्रिपल सी वाले भरे, ईसीसी वाले भर सकते हैं, आईटीआई कोपा वाले, O level, DCA, PGDCA, तमाम जो कंप्यूटर वाले नॉलेज है, आपका कोई बेसिक नॉलेज हो आप इसको अप्लाई। मेन बेसिक है ये डिग्री, अगर आप आईटीआई और डिप्लोमा किए हैं तो अप्लाई ना करें, कम से कम बीए तो होने चाहिए, चाहे वो रेगुलर हो चाहे प्राइवेट हो, और एक बेसिक कंप्यूटर नॉलेज।
तो ये फॉर्म बिल्कुल अप्लाई करें आँख बंद करके। और 2000 पोस्ट है इसमें, जिनके पास ग्रेजुएशन है, 18 से 27 की एज है, तो आप इनके लिए भरें। आप हमसे पूछते हैं कि सर जॉब कहाँ आती है, तो जॉब आपके सामने हमने दे दी है 2000, आप अपना फिलअप करें। बेसिक कंप्यूटर नॉलेज में मांगा गया। इसकी नोटिफिकेशन की बात करें तो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। हाँ, ये है आपकी, ये इसका लिंक है M H A dot government dot in. इसका डायरेक्ट लिंक भी आपको सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पर मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और पे स्केल देख लीजिए आप, यहाँ पे चौवालीस हज़ार से एक लाख बयालीस हज़ार रुपये पे स्केल मैट्रिक्स है। तो आप देख सकते हैं कितनी इंपॉर्टेंट ये वैकेंसी है, 2000 मात्रा में आपको सिर्फ तैयारी करनी है। ग्रेजुएशन मांगा गया है किसी भी यूनिवर्सिटी से, रेगुलर और प्राइवेट हो, डिस्टेंस से हो, और कंप्यूटर नॉलेज 18 से 27 की एज है, 5 साल मिलेगी एस टी एस टी में, 3 साल ओबीसी मैंने आपको बता दिया था ऑलरेडी, ठीक है। और हाँ, कहाँ कहाँ पे आपके सेंटर्स ऑफ एग्जामिनेशंस हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। ये हैं पूरे ऑल इंडिया के सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, जिस भी जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं वो अपना देख लें, ठीक है। उत्तर प्रदेश में मैं बता दे रहा हूँ ये सारे हैं, तो इसको आप भरें। हाँ, एग्जामिनेशन रिटर्न होगा, उसमें क्या क्या आएगा वो भी आप समझ लें। टीयर 1 होगा जो कि 100 नंबर का होगा और 5 पार्ट होंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी नंबर के। इसमें होगा general awareness, quantitative, numerical, English language और जनरल स्टडीज होगा। निगेटिव होगा 1.4, ठीक है। एक घंटे का होगा 100 मार्क। जब ये पार्ट 1 आपका निकल जाएगा फिर हम आएंगे पार्ट 2 में, जिसमें कि डिस्क्रिप्शन टाइप होगा 50 मार्क का, 30 मार्क का एसी होगा इंग्लिश, और कंप्रेशन राइटिंग होगा 20 मार्क का। ये होगा एक घंटे का 50 नंबर का। उसके बाद इंटरव्यू होगा इसमें थर्ड फेज में जो कि 100 मार्क का होगा। तो आप देख सकते हैं अगर आपको चवालीस हज़ार रुपये सैलरी यहाँ पे दी जा रही है तो आपसे काफ़ी चीज़ें यहाँ पे ली भी जा रही हैं, ठीक है। 3 फेज में इसको आपको निकालना है। यहाँ पे आपको सैलरी अच्छी खासी है क्योंकि लेवल सेवन में है, और इसी कारण से इसमें जो है 3 फेज में आपका है, एक टीयर 1, टीयर 2, उसके बाद इंटरव्यू है टीयर थर्ड। तो काफ़ी टफ है, जो निकाल लेगा उसकी तो लाइफ सेटल है, ठीक है, क्योंकि अच्छा खासा डिपार्टमेंट है आईबी का आपका, और इसको आप बिल्कुल अप्लाई करें। हाँ, इस बार कभी कभार ये हो जाता है कि लेट हो जाता है इसका एग्जाम क्लियर कराने में, वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो ये है बेसिकली, और इसमें कुछ नहीं, बाकी तो तमाम चीज़ें इसमें दी गई हैं, उससे आपका कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है। बाकी इसमें कुछ नहीं है। इस इसमें फॉर्म जो दिया है इसमें आप कुछ ना भरे, इसमें जाति वगैरह का दिया होगा वो सब आप अपना देख लें, आपके पास बना होगा। इतना ही आपका फॉर्म है, आप जाके इस पर जाके सीधे अप्लाई करें फॉर्म, या डायरेक्ट लिंक वहाँ पे आपको मिल जाएगा, सरकारी रिजल्ट पे जाएंगे नीचे डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको मिल जाएगा।
तो अभी देखिए साइट में कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। तो साइट जब ठीक हो जाए तो अपना आप जाके फॉर्म को फिलअप कर दें। अगर फॉर्म फिलअप करने में दिक्कत आ रही है तो फिर आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, ठीक है। तो ये दो आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी, एक जॉब मैंने बता दी आपको और हिंदी इंग्लिश का जो मैटर था आप डाउट क्लियर हो गई है। एडमिट कार्ड आपके अपलोडिंग होना स्टार्ट होगा, जिनके नहीं आए वो आ जाएंगे। अभी अभी तक देख सकते हैं आप ऑफिशियल डेट नीलेट की तरफ से जारी नहीं की गई है, तो अभी भी हम लोगों को तो डाउट है एग्जाम का कि होगा कि नहीं होगा, लेकिन होना चाहिए। एडमिट कार्ड आ गया, सेंटर डिसाइड हो गया तो एग्जाम होना ही चाहिए, ठीक है। तो thank you for watching, channel पे बने रहे इसी तरह से लाइक शेयर और कमेंट करते रहें।